नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं एग्जाम सीरीज के एक विशेष प्रयोजन के लिए अभीप्सा का मिशन 2023। और यहाँ पर जो है हम लोग क्या बात कर रहे हैं, हम आज बात करने वाले हैं P.Y.Q गाउस प्रमेय के विभिन्न अनुप्रयोगों के बारे में हम लोगों ने चर्चा ऑलरेडी स्टार्ट कर रखी है। यहाँ हम लोगों ने गॉस प्रमेय में कैसे कैसे अंक का डिस्ट्रीब्यूशन होता है ये देखने के बाद में कुछ 2019 का एक प्रश्न और उसके बाद में 2022 का एक प्रश्न, इस प्रकार से जो है दो तीन प्रश्न देखे हुए हैं। इसी सिलसिले में हम एक अगला प्रश्न देखने वाले हैं और यहाँ पर जो है देखिए प्रश्न क्या है, 2019 में ही किसी दूसरे सेट में पूछा गया यह प्रश्न था। इस प्रश्न में हमसे क्या पूछा गया है देखिए, इस प्रमेय की सहायता से गाउस का प्रमेय लिखिए। गाउस का प्रमेय क्या होता है, गाउस का प्रमेय के लिए सबसे पहले आप फ्लक्स बता दीजिए कि ये होता है E डॉट डी एस। उसके बाद में आप जो है इसका दूसरे पार्ट का स्टेटमेंट बोलेंगे कि कुछ कुल मिला के जो कुल मिला के फ्लक्स होता है, फ्लक्स नेट ये होता है E डॉट डी एस के बराबर क्लोज इंटीग्रल और इसका मान होता है क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट. अब अगली बात जो हमको करनी है वो क्या है कि किसी रैखिक आवेश, रैखिक आवेश का मतलब होता है एक तार है और इस तार में जो है अनंत रूप से लंबे तार में जो है हम लोगों ने कुछ आवेश डाल दिया जिससे उसमें से क्या निकलने वाली हैं, उसमें से विद्युत बल रेखाएं उसके लंबवत निकलने लगेंगी। अब हमको जो है किसी एक <clears throat> हिस्से को पकड़कर उसमें से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है। इसके लिए हम लोगों ने गौसीय पृष्ठ की कल्पना की, गौसीय, गौसीय पृष्ठ, और ये गौसीय पृष्ठ जो है हमको दिखाई देता है कि हम लोगों ने एक बेलन ले लिया है। इस बेलन के पास में कुल मिला के तीन क्षेत्रफल है। इसका नाम है डी एस वन, इसका नाम है डी एस टू, इसका नाम है डी एस टू और इसका नाम है डी एस थ्री। अब जो है हम क्या देखेंगे, हम जो है आगे की बात करते हैं। चलिए हम देख रहे हैं कि आ, हमको ये पता है गाउस का प्रमेय का स्टेटमेंट है, कुल मिला के जो फ्लक्स का मान होता है वो होता है closed integral of E dot D S और इसका कुल मान हो जाएगा क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट. अब हमको क्या बात करनी है, हमको यहाँ देखना है कि यहाँ पर कुल मिला के हमारे पास तीन क्षेत्रफल हैं, इसलिए हमको कुल मिला के तीन अलग-अलग विद्युत विभव मिल सकते हैं और वो क्या हो सकते हैं आइए देखते हैं।
तो यहाँ पर E one D S one cos theta one, ये किसके लिए हम लोगों ने उपयोग किया, डी एस वन यहाँ है देखिए, और यहाँ पर जो है क्षेत्रफल सदिश जो है वो विद्युत क्षेत्र की बल रेखाओं के लंबवत है, मतलब यहाँ पर थीटा का मान 90 अंश है और 90 अंश थीटा का मान लेने से कॉस थीटा का मान हो जाएगा शून्य, तो ये पूरी क्वांटिटी हो जाएगी शून्य। धन E two, E two D S two cos theta two, यहाँ पर जो है हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ डी एस टू हम लोगों ने यहाँ देखा हुआ है, यहाँ क्षेत्रफल सदिश जो है वो विद्युत क्षेत्र रेखाओं के फिर से लंबवत है, थीटा का मान फिर से हो गया 90 अंश और इसके कारण कॉस थीटा टू भी नब्बे शून्य हो जाएगा। अब इसके बाद में हमारे पास बचता है E three D S three और कॉस थीटा थ्री, यहाँ इन सब चीज़ों का कंबाइंड मान होता है क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट. अब हम क्या देखेंगे कि यहाँ पर जो कुल मिला के जो डी एस थ्री है वह वक्र सरफेस है और वक्र सतह होने के कारण इसका क्षेत्रफल सदिश जो है लंबवत है और यहाँ पर विद्युत बल रेखाएं भी लंबवत है, दोनों के बीच का जो एंगल होगा थीटा थ्री का मान हो जाएगा शून्य डिग्री। यहाँ से कॉस थीटा थ्री का मान हो जाता है एक और हमको मिलेगा, हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा ई डी एस थ्री बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट. अब हम डी एस थ्री का मान निकालेंगे तो डी एस थ्री क्या है, डी एस थ्री कुल मिला के वो आवेश है, कुल मिला के वो क्षेत्रफल है जो वक्र क्षेत्रफल है एक बेलन का। तो इसका मान क्या होता है, इसका मान होता है two pi R L, two pi R L और यहाँ ई और यहाँ हो जाएगा क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट. अब देखिए हमको क्या, हमको तो ये अनंत तार की लंबाई मिली हुई है, अनंत तार की लंबाई मिली होने के कारण जो है यहाँ पर हम आवेश की मात्रा का निर्धारण कैसे करेंगे। अगर हम लोगों ने कुल मिला के क्यू आवेश दिया हुआ है और तार की लंबाई एल है तो यहाँ पर जो है आवेश घनत्व लैम्डा हो जाता है क्यू बटा एल, और यदि हम जो है इसको दूसरे तरीके से लिखें तो डी क्यू का मान हो जाएगा डी क्यू बटा डी एल के बराबर हो जाएगा लैम्डा। इस <coughs> जानकारी का उपयोग हम यहाँ करेंगे और हम क्यू डैश का मान निकालेंगे। क्यू डैश का मान हो जाएगा लैम्डा डी एल, और यहाँ लैम्डा डी एल जो है, डी एल क्या है गया, लंबाई हो जाएगी जो यहाँ पर हम लोगों ने उपयोग की हुई है। तो ई का मान कैसे निकलेगा, ई बराबर, ई बराबर ये क्यू के बदले हम लिखते हैं लैम्डा डी एल या लैम्डा एल, तो ये हो जाएगा लैम्डा एल बटा टू पाई आर एल और एप्सिलॉन नॉट. यहाँ पर जो जो चीज़ें कटती हैं हम वो कटाएंगे, ये वाला एल और ये वाला एल कट जाएगा और हमको मिलता है एक बटा Two pi epsilon naught lambda बटा आर, और ये हो गई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान। यही व्यंजक था जिसके लिए हमें पांच अंक मिलने वाले हैं और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि किस किस बातों पर निर्भर <coughs> करता है। चलिए अब हम जो है अगला प्रश्न देखेंगे अगले वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।